नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर 2022 के दिसंबर 2022 में जो पेपर हो रहे हैं ना, उसके पेपर का सॉल्यूशन करा रहे हैं। मैथ का कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन हम देख चुके हैं। इससे पहले यदि नहीं देखा हो, साइड में आई बटन वीडियो आपको मिल जाएगा। और सोशल साइंस का पेपर का सॉल्यूशन हम देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। सबसे पहला प्रश्न, प्रार्थना समाज के संस्थापक। सोशल साइंस की जो महामैराथन क्लास दिखाई थी, कराई थी हमने ना, उसी में ही देखेंगे तो हमने आपको कराया था प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग और केशव चंद्र सेन के सहयोग से जो है प्रार्थना समाज की स्थापना हुई थी। तो ऑप्शन में अगर आप देखिए तो आत्माराम पांडुरंग आपको ऑप्शन में दे रखा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, इसी ऑप्शन के साथ चला जाना है, थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? इसी मैराथन वाली क्लास में हमने आपको साइमन कमीशन के बारे में बताया था कि साइमन कमीशन ने जो अपनी रिपोर्ट थी वो आपका 1930 के आसपास समय था, जब इन्होंने 1919 में जो है 1927 का समय था, और जब रिपोर्ट प्रस्तुत करने की बात आई थी तब इन्होंने अपनी रिपोर्ट जो प्रस्तुत की थी वो 1930 में प्रस्तुत की थी। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन में देखिए दे भी रखा है, सेकंड वाला ऑप्शन 1930 वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न तीसरा कह रहा है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है उसकी राजधानी जो है वो क्या थी? तो पोर्ट ब्लेयर, दमन, सिलवासा और कवरत्ती में पोर्ट ब्लेयर आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर। देखिए दोनों कराए थे, उत्तर प्रदेश करके भी पूछा जाता है, कानपुर करके भी पूछा जाता है। तो ऑप्शन में यहाँ कानपुर वाला ऑप्शन फोर्थ वाला सही हो जाएगा। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसको कहते हैं? तो आपका तमिलनाडु को कहते हैं। और ऑप्शन में कोयम्बटूर मिल देखने को मिलता है, तो कोयम्बटूर भी याद रख सकते हैं, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर। उत्तर भारत का मैनचेस्टर भी पूछा जाता है तो कानपुर ही आपको देखने को मिलता है। उत्तर प्रदेश करके पूछ लिया गया तो भी ऑप्शन कानपुर ही होना चाहिए, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग कानपुर। अगला क्वेश्चन पूछा गया, हेमेटाइट का संबंध किससे, खनिज से है? तो लोहे का होता है, लौह अयस्क आपका ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है। ये आपका साइंस में एक्चुअल में कोर्स में है, पूछा इन्होंने सोशल साइंस में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का तेल शोधन कारखाना कहाँ है? उत्तर प्रदेश का तेल शोधन कारखाना मथुरा में है, आपका सेकंड वाला ऑप्शन हो जाएगा। सातवां प्रश्न आपसे पूछा गया है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष। तो मैंने बताया था स्थायी भी पूछा जाता है और अस्थायी भी। स्थायी जब भी पूछेगा तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अस्थायी पूछेगा तो आपका सच्चिदानंद सिन्हा। ये सारी चीजें मैराथन में कराई थी, अब हम एक एक स्क्रीनशॉट नहीं दिखा रहे वरना वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा।
आपको देख तो चुके ही ऑलरेडी आप। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में सिंचाई की जाती है तो नहरों द्वारा होती है, बिल्कुल कुओं द्वारा, बिल्कुल नलकूपों द्वारा, उपरोक्त सभी आपका ऑप्शन यहाँ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ये थोड़ा सा नया देखिए क्वेश्चन पूछा गया है, उत्तर प्रदेश में कालिंजर मेला कहाँ लगता है? तो ये कहाँ लगता है? ये आपका यूपी के अंतर्गत बांदा जिले में लगता है। आंसर पहला वाला आपका सही होगा, यूपी के बांदा जिले में कालिंजर मेला लगता है। ये क्वेश्चन नया था, इसे ऊपर वाले तो सब कराए हुए हैं। ये भी क्वेश्चन देखिए डिगबोई रिपीट वाला क्वेश्चन है, डिगबोई तेल क्षेत्र किस राज्य में है? तो ये आपका असम में है, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। असम राज्य के तिनसुकिया जिले में स्थित है आपका। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश कितने मंडल में विभाजित है? ये मॉडल पेपर में शायद कराया था। उत्तर प्रदेश में टोटल 18 मंडल हैं और 75 जो हैं वो इसमें जिले हैं। चौथा आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, तो चरकुला प्रमुख लोक नृत्य जो है वो ब्रज क्षेत्र से संबंधित है। सेकंड वाला ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। ये नृत्य जो होता है ना वो होली के बाद तीसरे दिन पर किया जाता है, जिसमें राधा जी का जन्म होता है, महिलाएं जो होती हैं वो भगवान कृष्ण के गानों पर नाचती हैं, वो सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं। उत्तर प्रदेश में माघ मेले का आयोजन कहाँ होता है? तो कहाँ पर होता है? ये प्रयागराज में आपका होता है। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। प्रयाग का माघ मेला सुना होगा आपने, तो प्रयाग का माघ मेला जो है वो ये पूरे विश्व के सबसे बड़े मेले में गिना जाता है। प्रयागराज आपका हो जाएगा। अगला, भारत में सर्वाधिक साक्षरता दर किस राज्य में है? सभी जानते हैं केरल राज्य में है सबसे ज्यादा साक्षरता दर। ये तो किसी भी हाल में गलत नहीं होना चाहिए। आखिरी प्रश्न, कैगा परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र किस प्रदेश में? तो ये आपका कर्नाटक के अंतर्गत आता है। सेकंड वाला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा। ये आपका जो है वो बिजली उत्पादक केंद्र के रूप में जाना जाता है, विद्युत उत्पादक केंद्र के रूप में। बढ़ते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की तरफ। वीडियो लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा, जो भी लोग वीडियो से जो है वो जुड़ते जा रहे हैं। 16 नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया, आर्य समाज की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो आर्य समाज का उद्देश्य पूछा गया है, स्थापना किसने की वो नहीं। पॉइंट के तौर पर तो बहुत सी चीजें लिख सकते थे। मेन आप लिख सकते हैं कि हिंदू धर्म में जो विभिन्न प्रकार की भ्रांतियां थी उसको समाप्त करके वेदों के द्वारा ही सही ज्ञान है। बताया था ना, ट्रिक से याद होगा मैराथन में, वेदों करके, वे दोनों करके, ऐसे करके वेदों वर्ड से जोड़ा था ना, वही। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, जैव विविधता किसे कहते हैं? विभिन्न प्रकार के पौधे, जीव जंतु, उनकी संख्या को जातीय जैव विविधता में हम कहते हैं। और किसी क्षेत्र विशेष में जीव जंतु और पेड़ पौधों की भिन्नता का पाया जाना वो जैव विविधता कहलाता है। अलग-अलग तरीके से डेफिनेशन लिख सकते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? आप सभी, आप सभी जानते हैं 5 जून को मनाया जाता है। अगला, लिंगानुपात से क्या तात्पर्य है? लिंगानुपात का मतलब होता है कि प्रति 1000 जो पुरुष होते हैं उन पर कितनी महिलाओं की संख्या है, तो वो रेशियो के अकॉर्डिंग हम निकालते हैं ना, वही यहाँ पर है। जैसे अगर हम बात करें तो 2011 की जनगणना से में आपका भारत का लिंगानुपात पूछ लिया जाता है ना, तो 940 रेशियो जो होता है वो हमारा 1000 पर निकालते हैं, वो आप इसमें लिख भी सकते थे एग्जाम्पल के तौर पर। सांप्रदायिकता का मुख्य कारण क्या है? एक धर्म के जो लोग होते हैं, अनुयायी होते हैं ना, वो अपना हित देखते हैं, दूसरे धर्म के अनुयायी के जो होते हैं ना उनका हित मतलब डिफरेंट होता है ना, बिल्कुल भिन्न होता है, परस्पर विरोधी होते हैं, तो वो एक रीजन लिख सकते हैं। और एक दूसरे के धार्मिक या सांस्कृतिक जो क्रियाकलाप होते हैं ना, जैसे अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग मान्यताएं होती हैं, तो वो इसमें आप रीजन लिख सकते हैं। तो और पॉइंट तो अति लघु में ही आपसे पूछा गया था। उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां कौन सी हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। मैंने आपको पाँच चार लिखा है, चार पांच लिखाई थी जो मैराथन क्लास थी, तो उसमें से कोई भी आप लिख सकते थे। गोंड करके जनजाति थी, थारू थी, बुक्सा करके थी, लिख सकते थे। अगला, चौरी चौरा कांड कहाँ हुआ था? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला था, वहां पर आपको चौरी चौरा घटना देखने को मिली थी। खाली इसमें इतना ही पूछा गया ना कि कहाँ हुआ था, ये नहीं पूछा कब। बाकी 4 फरवरी 5 फरवरी 1922 तारीख मैंने बताई थी। अगला क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। रोलेट एक्ट क्या है? मैंने बताया था रोलेट एक्ट को ही काला कानून कहते हैं। 1919 में आया था और इसमें बिना किसी दलील के जेल में डालने का जो था एक प्रकार का कानून लाया गया था। मेन था ना राष्ट्रीय आंदोलन धीरे धीरे उठ रहे थे तो उनको दबाने के लिए सिडली सिडनी रॉलेट जो थे ना उनकी अध्यक्षता में जो है ये आया था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जेट वायु धारा किसे कहते हैं? तो जेट वायु धारा को एक तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि पृथ्वी के साथ साथ कुछ ग्रहों का जो वायुमंडल होता है उसमें तेजी से बहने और घूमने वाली हवा धाराओं को जेट वायु धारा जो है वो कहते हैं। एक तरीका आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक सकरी पट्टी में स्थित जो क्षोभ मंडल होता है सबसे निचली परत, उसमें अत्यधिक ऊंचाई वाली पश्चिमी हवाएं, उनमें हवाएं जो चलती ना उसको हम जेट धारा कहते हैं। मतलब अलग अलग डेफिनेशन लिखने का आपका कोई भी तरीका हो सकता है। अगला देखते हैं आपका। अच्छा, एक चीज ये भी आप ध्यान रखिए कि जो क्षोभ मंडल के ऊपर का हिस्सा है हम उसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पर आप समताप मंडल की बात करते हैं, तो हम इसको एक ऐसे भी लिख सकते हैं कि जेट स्ट्रीम या जेट धाराएं ऊपरी वायुमंडल में विशेषकर समताप मंडल में तेज गति से चलने वाली धाराएं होती हैं। इनकी जो प्रवाह की जो दिशा होती है ना वो जलधाराओं की तरह ही एक निश्चित होती है, इसलिए ही इनको नाम भी दिया जाता है जेट स्ट्रीम। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को मनाया जाता है।
16 सितंबर, विश्व ओजोन दिवस। अगला क्वेश्चन, सारनाथ संग्रहालय की स्थापना कब हुई? ये क्वेश्चन नया है। इतने जितने भी क्वेश्चन देखे ना, सब इधर उधर रिपीट मैराथन में देखे होंगे, पर ये सारनाथ संग्रहालय मेरे ख्याल से नया क्वेश्चन है। 1910 में इसकी स्थापना हुई थी अकॉर्डिंग टू विकिपीडिया। पर अगर अन्य वेबसाइट पर आप देखेंगे तो आपको यही सन 1904 देखने को जो है वो मिलता है। तो आप कहेंगे ये दो दो सन कैसे हैं? तो एक्चुअल में ये हुआ कि 1904 में इसको स्थापना करने का जैसे स्टार्ट नहीं होता, चीजें स्टार्ट हो जाती हैं, तो वो 1904 का समय है और 1910 का समय है, इसमें ये बन करके तैयार हो गया था, इसलिए ये दो सन आपको देखने को जो है वो मिलते हैं। अब इसकी स्थापना के संदर्भ में 4 या 10 में ये क्या मानते हैं, अगर अति लघु में आया था तो दोनों ही आप लिख दीजिए कि 1904 में जो है इसकी स्थापना हुई थी और जो पुरावस्तुएं हैं उनको रखना, उनको प्रदर्शित करना, उनका अध्ययन करना के लिए भवन 1910 में बन करके तैयार हो गया था। अगला क्वेश्चन, जायद की फसलों में क्या-क्या बोया जाता है? अरे जितनी भी आपकी पानी वाली फसलें होती हैं ना, जिसमें ज़्यादा पानी होता है, गर्मियों में जो होती हैं, जैसे तरबूज हो गया आपका, खीरा हो गया आपका, खरबूजा हो गया आपका, ककड़ी हो गया आपका, तो ये सब आप इसमें लिख सकते थे उदाहरण में। भारत के अंतर्गत कौन-कौन से द्वीप समूह आते हैं? तो एक आपका तो अरब सागर में आ जाता है जिसका नाम है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, और बंगाल की खाड़ी में जो आता है वो आपका जो आता है उसका नाम लक्षद्वीप समूह है। तो यही दो आप लिख सकते थे। और ये मुख्यतः विभाजन है, बाकी तो आप देखिए और बहुत से आपके द्वीप समूह आते हैं। आतंकवाद क्या है? थ्योरी बेस्ड है, लिख सकते हैं आतंकवाद के बारे में, बहुत सी चीजें लिख सकते हैं। एक डेफिनेशन के तौर पर लिखना चाहें तो एक प्रकार की हिंसात्मक गतिविधि लिख सकते हैं। और कोई व्यक्ति अगर कोई संगठन या कोई व्यक्ति अपना आर्थिक या कोई राजनीतिक या कोई विचारात्मक लक्ष्य की पूर्ति के लिए, चाहे वो देश हो या देश के नागरिक हो, उनकी सुरक्षा को जो है वो निशाना बनाता है, तो वो आपका आता है आतंकवाद की कैटेगरी में। चलिए देखते हैं आप लघु उत्तरीय प्रश्न है और ये सब तो थ्योरी है। एक चीज मैं आपको बता दूं कि इंग्लिश की मैराथन हम आपको करा चुके हैं, जो कल आपके पेपर है ना तीन, इंग्लिश की मैराथन भी करा चुके हैं और इंग्लिश का मॉडल पेपर भी करा चुके हैं। तो इंग्लिश का सारा पोर्शन हो चुका है और इंग्लिश के टॉपिक वाइज भी हम सारे जो वीडियो है ना वो करा चुके हैं, वो आप वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। ना मिले कमेंट कर दीजिएगा। अब दो पेपर बचे, एक हिंदी, इसकी महामैराथन क्लास हम देखेंगे, और शांति शिक्षा, इसकी महामैराथन क्लास हम देखेंगे। तो ये दो वीडियो हम आज देखेंगे।
इंग्लिश का पूरा पोर्शन हमारा हो गया है। इकतीस प्रश्न आपसे कह रहा है अठारह सत्तावन के विद्रोह के मूलभूत तात्कालिक कारण मैराथन में ये कराया था हमने। भारतीय अर्थव्यवस्था के समक्ष क्या चुनौतियाँ हैं, ये आप बना करके लिख सकते हैं। भारत की स्थिति, विस्तार और महत्व, ये भी बताया था। उत्तर प्रदेश की खनिज संपदा, ये भी बताया था। जलवायु मौसम तो कितनी बार बताया था, पूरे पूरे अंतर लिखाए थे ना आपको कि ये ज़रूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, सांस्कृतिक विरासत से क्या आशय है, इसके संरक्षण के लिए आप क्या-क्या सुझाव दे सकते हैं, ये भी सब थ्योरी आप खुद से लिख सकते हैं। विविधता में एकता थ्योरी आप लिख सकते हैं। जलवायु को प्रभावित करने वाले तत्व हैं, आयात निर्यात आप जानते ही हैं। उत्तर प्रदेश से निर्यात की जाने वाली प्रमुख वस्तुएँ पूछी गई। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में नेहरू जी का योगदान क्या था, तो ये भी आप सब थ्योरी बनाकर लिख सकते हैं। देखिए ये जो इन्होंने लिखा है ना, उत्तर प्रदेश से निर्यात की जाने वाली प्रमुख वस्तुएँ, जो हमने बताया था ना कि कौन सी जगह किसके लिए फेमस है, कि कालीन के लिए कौन सा फेमस है, तो उन सभी वस्तुओं को लेकर के आप यहाँ पॉइंट बना करके लिख सकते थे। आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से शब्दों का चयन कहाँ पर करना है। तो ये था हमारा ओवरऑल पेपर का सॉल्यूशन। तो टोटल जितने हमने क्वेश्चन देखे तीस तक देखे थे ना, अति लघु और बहुविकल्पी मिला करके, इन तीस में से आपके कितने सही रहे, अपना स्कोर कमेंट में अवश्य बताइएगा। आज के में फिर इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। जो अगला वीडियो होगा वो हमारा शांति शिक्षा के मैराथन वाला होगा और हिंदी वाला सबसे आखिरी में हम आपको करा देंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।